Hello everyone, welcome on Grasping Python. आज का हमारा टॉपिक है exams in Google form with Google Classroom. इस वीडियो में हम बात करेंगे Google Classroom के अंदर google form को कैसे पोस्ट करेंगे ताकि जो grades आपके बच्चों को मिलेंगे वो अपने आप ही Google Classroom में कैसे कलेक्ट हो जाएं, और एक छोटा सा कंसेप्ट और समझेंगे कि google form को कैसे मेक ए कॉपी के ऑप्शन में हम लोग बना सकते हैं। तो शुरू करते हैं। वीडियो को दो सेक्शन में हम डिस्कस करेंगे। पहले सेक्शन में मैं create Google form as a make a copy वो कैसे क्रिएट करना है, और दूसरे के अंदर कैसे पोस्ट करेंगे जिसमें हम ऑटोमेटिकली ग्रेड को इंपोर्ट कर सकते हैं Google Classroom के अंदर। तो सबसे पहले अगर मेक ए कॉपी का ऑप्शन अगर डिस्कस करें तो उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि किस तरीके से मेक ए कॉपी आप क्रिएट करते हैं। मेक ए कॉपी पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक google form खुल जाएगा और उसमें एक ऑप्शन आएगा मेक ए कॉपी, और उसमें क्या कर सकते हैं आप, उस google form की कॉपी क्रिएट हो जाएगी आपकी गूगल ड्राइव के ऊपर। देखिए ये ऑप्शन आ गया। इस तरीके से ये लिंक कैसे क्रिएट किया है उसको हम डिस्कस करेंगे। हालांकि आप लोगों को कई को पता है, फिर भी थोड़ा सा एक डिस्कस कर लेते हैं, एक दो मिनट का काम है ये। उसके लिए आप चलिए google form पे, जहाँ पे जिस आईडी से लॉगिन कर दीजिए जहाँ पे आपने google form बनाया है, और यहाँ पे आप देखेंगे गूगल ऐप्स के नाम से एक ऑप्शन आता है जिस पे नाइन डॉट्स है, इस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखिएगा google form आपको दिखाई देगा, फॉर्म्स, इस पे आप क्लिक करिए। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये आपके फॉर्म्स बने हुए हैं। अब मैं चाहता हूँ कि स्ट्रिंग टेस्ट है, इसकी मैं मेक ए कॉपी के ऑप्शन क्रिएट करूँ, तो कैसे क्रिएट करूँगा वो देखिए। आपको क्या करना है, अगेन यहाँ पे नाइन एप्लीकेशंस पे आना है, नाइन जो ऐप्स है गूगल ऐप नाइन डॉट्स, इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद ड्राइव पे आप क्लिक करिए। जैसे आप ड्राइव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वो फॉर्म दिखाई देगा जिसको आप, जितना भी डेटा आपका है, फॉर्म नहीं, जितना भी डेटा है वो दिखाई देगा। यहाँ पे उस फॉर्म को देखिए जिसको आपका मेक ए कॉपी करना है, तो आप उस पर राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे गेट लिंक आएगा, इस पर आप क्लिक करिए। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये ऑप्शन आएगा जिसमें पहला ऑप्शन आप देखेंगे तो इस एरो बटन पे क्लिक करेंगे तो रिस्ट्रिक्टेड लिखा हुआ होता है बाय डिफॉल्ट। आप इसको यहाँ से चेंज कर दीजिए, any one with this link कर दीजिए, क्योंकि आप जिसको भेज रहे हैं उसके पास हो सकता है डोमेन नेम दूसरा हो, तो इसलिए इसको any one with this link कर दीजिए और इस लिंक को आप यहाँ से कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद आपको एक वर्ड फाइल या टेक्स्ट फाइल ओपन कर दीजिए और वहाँ पे इस लिंक को पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए जो सेक्शन मैंने सेलेक्ट कर रखा है, एडिट से पहले जो स्लैश है उसको रहने दीजिए, और ये जो सिलेक्टेड एरिया है edit question mark USP equal to sharing, इसको डिलीट करके यहाँ पे आप लिख दीजिए कॉपी। ये आपका एक लिंक बन गया जिसको अगर इस लिंक को जिसको भी आप भेजेंगे तो वो क्या कर सकता है, इस google form की कॉपी क्रिएट कर सकता है। देखिए मैं एक्सप्लेन करता हूँ कैसे। इस लिंक को मैंने कॉपी किया, कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसकी किसी एड्रेस बार के अंदर इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद जैसे मैं एंटर करूँगा तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ गया मेक ए कॉपी, और इस पर मेक ए कॉपी पे क्लिक करेंगे तो इसकी कॉपी क्रिएट हो जाएगी मेरी ड्राइव पे। देखिए मैंने इस पर क्लिक किया तो ये ड्राइव पे google form पूरा आ चुका है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, कॉपी क्रिएट कर सकते हैं। अगर चेक करना है कि इसकी कॉपी क्रिएट हुई है या नहीं हुई है तो यहाँ पे देखिए जैसे ही मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ ड्राइव को तो यहाँ पे आप देखेंगे एक फॉर्म आ जाएगा कॉपी ऑफ स्ट्रिंग टेस्ट। तो इस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हैं। दूसरा, Google Classroom में इस लिंक को कैसे असाइन करना है वो देखना है। वो देखने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, एक चीज़ आपको याद रखनी है, ये जो लिंक आपको मिलेगा स्कूल की तरफ से, इस लिंक को ऐसे के ऐसे आप बच्चों को नहीं भेजेंगे। अगर आपने ऐसे कैसे भेज दिया तो बच्चे क्या करेंगे, उसकी खुद की कॉपी क्रिएट कर लेंगे और वहाँ पे वो पूरा का पूरा google form देख लेंगे, आंसर भी वहाँ से देख सकते हैं, तो हमारा काम बिगड़ जाएगा। तो आपको ये लिंक नहीं भेजना है, आपको Google Classroom में कैसे असाइन करना है उस पर हम चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये google form मैंने ओपन किया, सॉरी गूगल अकाउंट से लॉगिन हुआ। अगेन मैं यहाँ पे गूगल ऐप्स पे जाता हूँ, इस पे क्लिक करने के बाद Google Classroom को ओपन करिए। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो ये Google Classroom ओपन हो चुका है। Google Classroom में उस क्लास को ओपन करिए जिस क्लास में आप वो टेस्ट असाइन करना चाह रहे हैं। सपोज कर लीजिए मैं ये टेस्ट असाइन करना चाह रहा हूँ ट्वेल्थ ई एफ सी एल को। इस पर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लास वर्क पे आप जाएंगे। क्लास वर्क पे जाने के बाद यहाँ पे क्रिएट बटन आएगा आपका, इस पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप क्विज असाइनमेंट पे क्लिक करेंगे, ध्यान रखिएगा क्विज असाइनमेंट, आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप टेस्ट का नाम लिख दीजिए, नेम ऑफ टेस्ट, जो भी आपको देना है। जैसे सपोज कर लीजिए मैं यहाँ पे स्ट्रिंग का दे देता हूँ, और यहाँ पे ऐड बटन पे आप क्लिक करेंगे और ऐड बटन पे आप गूगल ड्राइव पे क्लिक करिएगा। ध्यान रखिएगा गूगल ड्राइव पे। यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ड्राइव पे वो सारी फाइलें दिखाएगी जो आपकी ड्राइव में है। इन्हीं में एक फाइल होगी मेक मेक जो कॉपी आपने क्रिएट की थी, देखिए ये आ गया कॉपी ऑफ स्ट्रिंग टेस्ट। आप इसको इंसर्ट कर लीजिए वहाँ पे। जैसे इंसर्ट करेंगे तो यहाँ पे आपका इंसर्ट हो जाएगा। उससे पहले आप क्या करिए, ब्लैंक क्विज को डिलीट कर दीजिए और ये इंपोर्ट ग्रेड वाला जो ऑप्शन है ना, इसको आप इनेबल रखेंगे। यहाँ पे देखिए डिसेबल हो गया, ये इनेबल हो गया, मतलब इसको ऑन रखना है। ऑन रखने के बाद आप क्या कर दीजिए, इसको असाइन कर दीजिए और यहाँ पे पॉइंट्स के अंदर मैक्सिमम मार्क्स दे दीजिए, जैसे ट्वेंटी मार्क्स का है तो यहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स या ट्वेंटी फाइव मार्क्स करके आप असाइन कर दीजिए। असाइन करने के बाद ये मैसेज बच्चों के पास चला जाएगा। बच्चे इस Google Classroom को ओपन करेंगे अपनी अपनी Google Classroom में और वहाँ पे इस टेस्ट को अटेम्प्ट करेंगे। अब अटेम्प्ट करने के बाद देखिए किस तरीके का क्या होता है वो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कैसे इंपोर्ट करेंगे।
यहाँ पे जैसे ट्वेल्व सी के अंदर मैंने एक टेस्ट असाइन कर रखा था, यहाँ पे आप देखेंगे फंक्शन टेस्ट मैंने ऐसे ही असाइन किया था। मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप जब यहाँ पे देखेंगे तो ये इंपोर्ट ग्रेड वाला ऑप्शन आ, आ जाएगा अपने आप ऑटोमेटिक। आप इस पर क्लिक करिएगा, इस पर क्लिक करके इंपोर्ट का मैसेज आएगा पॉपअप, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, इस प्रोसेस से जो गूगल सीट आपकी google form के साथ बनती है रेस्पॉन्स सीट, वहाँ से जो भी बच्चों को मार्क्स मिले वो सारे के सारे मार्क्स यहाँ पे पोस्ट हो जाएंगे। यहाँ पे देख रहे होंगे ये मार्क्स आ गए बच्चों के। अब आप क्या करेंगे, इसको यहाँ से टर्न इन के लिए सेलेक्ट करना और रिटर्न कर दीजिएगा। जैसे आप रिटर्न करेंगे तो ये सारे के सारे मार्क्स क्या होंगे, बच्चों के पास Google Classroom में रिटर्न हो जाएंगे। तो ये प्रोसेस था किस तरीके से आप ये करते हैं। इसमें एक और चीज़ है, अगर मान लीजिए आप किसी क्वेश्चन को चेंज करते हैं और मार्क्स चेंज होते हैं तो अगेन फिर आप इंपोर्ट कर दीजिए। फिर इंपोर्ट करने के बाद इसको असाइन कर दीजिए, तो आपके मार्क्स की दो कॉपी क्रिएट हो गई, एक तो Google Classroom में आ गई और दूसरा आपका जो google form बनता है यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं इसको खोलता हूँ तो एक रेस्पॉन्स शीट बनती है यहाँ पे। इस रेस्पॉन्स शीट में यहाँ पे आपका ऑप्शन आता है, स्प्रेड शीट बनती है, तो इसमें तो रेस्पॉन्स आते ही हैं सारे के सारे, तो आप यहाँ से अवार्ड लिस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। बट ये प्रोसेस आपका इस पे हो रहा है। अब हम चाहते हैं कि इस पूरा का पूरा रिकॉर्ड आपका Google Classroom में भी स्टोर रहे, तो आपको ये प्रोसेस जो मैंने अभी एक्सप्लेन किया है ये आपको याद रखना है। तो ये था किस तरीके से मेक ए कॉपी करेंगे google form का, और दूसरा था कैसे Google Classroom में google form को पोस्ट करेंगे ताकि जो grades हैं ऑटोमेटिकली कलेक्ट हो जाए गूगल सीट से या google form से। इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। गूगल फॉर एजुकेशन में हमने जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो आएगी वो हम डिस्कस करेंगे। अगर आपने ग्रास्पिंग Python को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। अगर कोई डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।